जय हिंद एवरीवन। आज इस वीडियो पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे UPSC में हम उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं जो हमें थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल लगते हैं। आज इसी पे हम बात करने वाले हैं। देखो, दो पार्ट में इसको बनाएंगे। पहले पार्ट में हम थोड़ा सा 2020-21 के वो क्वेश्चंस लेने वाले हैं जो मतलब हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते थे कि आ गए, थोड़ा सा आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चंस जिनको हम कह सकते हैं कि जहां हम बेसिक जो पढ़ा है उसके थ्रू सॉल्व नहीं कर पा रहे, तो ऐसे क्वेश्चंस को हम करने वाले हैं। Telegram पर चैनल को फॉलो कर लीजिए, उसमें सारी चीजों को अपडेट करता हूं मैं, नोट्स पीडीएफ सब शेयर कर रहा हूं। और अगर आपने नहीं देखा तो इससे पहले के वीडियो देखिए जहां मैंने बताया कि कैसे हम एक चैप्टर से दस-दस क्वेश्चंस कर सकते हैं, प्रेडिक्ट कैसे करते हैं, सारी चीजें मैंने कवर कराई है। चलो आज अब हम समझते हैं कि कैसे हम हैंडल करें जो अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। जैसे सपोज ये क्वेश्चन देखते हैं, स्टील स्लैग 2020 में आया था। ऐसे डायरेक्ट कहीं पर रेफरेंस हमें नहीं मिला था इस क्वेश्चन का। स्टील स्लैग एज सच कोई बहुत बड़ा करेंट नहीं था कि इसको कैसे सॉल्व करें। तो देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे अब। Steel slag can be the material for which of the following? Construction of base road, improvement of agriculture soil, production of cement. Steel slag का कहां कहां यूज कर सकते हैं? तो अब देखो एक चीज तो हमें समझना है, मान लो हमें नहीं पता कि स्लैग क्या होता है, कोई बात नहीं, हमें ये तो पता है ना स्टील क्या होता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा है कि रोड बनाने में स्टील का यूज होगा, तो यहां पर हमें लॉजिक ऐसे लगाना है, चीजों को ऐसे समझना है कि डेफिनेटली स्टील का यूज होगा, स्टील का कोई ऐसा मटेरियल कुछ ना कुछ तो होगा ना। स्लैग जो होता है उसका डस्ट कहना चाहिए, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उन्हें, लेकिन हम कहते हैं अभी हमें नहीं पता कि स्लैग क्या होता है। हम ऐसे समझेंगे स्टील का कहीं ना कहीं रोड ही बनाने में कुछ तो यूज हो सकता है ना। डिनाई कर सकते हो कि कोई यूज होगा ही नहीं, नहीं कर सकते। सिमिलरली सीमेंट के प्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं, अब थर्ड ऑप्शन को देखना, पहला हमने जैसे ही किया तो हमारा बी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। थर्ड ऑप्शन को देखो, प्रोडक्शन ऑफ सीमेंट। सीमेंट बनाने में डेफिनेटली मिनरल्स का यूज होता है, आयरन का यूज होगा कहीं ना कहीं, और मोनाजाइट का, सॉरी मैग्नीज का, इस तरीके से कुछ मिनरल्स का यूज होगा। तो सिमिलर लॉजिक से क्या लगाया मैंने कि लाइक स्टील का भी यूज होगा, और ये मैंने सही किया था बाय the way, ऐसे ही लॉजिक लगा के। तो पहला और तीसरा सही हुआ। जैसे मैंने देखा पहला तीसरा सही है, फिर मैंने देखा दूसरा, एग्रीकल्चर में सॉइल इंप्रूवमेंट के लिए मे बी, मे बी नॉट। तो मैंने बोला जब पहला तीसरा जनरलाइज वे मुझे लग रहा है सही है तो दूसरा भी होगा। इस तरह के क्वेश्चंस में एक जनरल अप्रोच होती है, या तो सारे गलत कर दो तीनों पॉइंट्स को, या तो सारों को सही मान लो, जब हम किसी एक को कंफर्म ना कह सकें। तो इस तरीके से मैंने किया, ये इजिली सॉल्व हो गया था और सही आंसर था इसका डी। सिमिलरली ये क्वेश्चन था, in rural, rural road construction the use of which of the following is preferred for ensuring environmental sustainability और टू रिड्यूस कार्बन फुटप्रिंट। ठीक है, अब हम ऑप्शन दिया है कि रूरल एरियाज में जब हम रोड कंस्ट्रक्ट करते हैं तो एनवायरमेंटली सस्टेनेबल कौन सी चीजें होंगी इनमें से। अब देखो इसका लॉजिक सिंपल है, ऑप्शंस को देखना। हाँ, सेकंड और फोर्थ को ध्यान से देखो, कोल्ड मिक्स एसफाल्ट टेक्नोलॉजी और हॉट मिक्स एसफाल्ट टेक्नोलॉजी। पहला लॉजिक है दोनों सही नहीं होंगे, या तो कोल्ड हो सकता है या तो हॉट हो सकता है। तो अगर टू सही है तो ऑप्शन ए होगा और बी होगा, सॉरी ए होगा। और अगर फोर्थ सही है हॉट मिक्स एसफाल्ट टेक्नोलॉजी तो कौन सा होगा, सी हो सकता है। अब यहां पॉइंट ये समझना है, टू और फोर साथ में नहीं होगा तो कभी ऑप्शन बी नहीं हो सकता। अब जब ऑप्शन बी नहीं हो सकता तो हमारे पास ये बचा या तो फोर फाइव बस है, या तो वन फाइव बस है, या तो वन टू थ्री है। तो अब देखना, समझ रहे हैं यहाँ पर ए और डी ऑप्शन को देखते हैं। कोल्ड मिक्स असफाल्ट टेक्नोलॉजी के साथ कॉपर स्लैग भी है और फिफ्थ वाले के साथ भी कॉपर स्लैग दिखा रहा है हमें, ठीक है। तो हमें ये पता है आंसर ए और डी में होने के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि जैसे हमने स्टील स्लैग वाला क्वेश्चन देखा सेम ईयर का है, तो अगर वो कहीं ना कहीं रोड कंस्ट्रक्शन में स्टील स्लैग हो रहा है तो कॉपर स्लैग भी होगा। मैंने ऐसे कनेक्ट किया उस क्वेश्चन से इसको। तो पहला और दूसरा मैंने माना कि इसी के चांसेस ज्यादा हैं सही होने के कंपैरेटिवली, क्योंकि रोड कंस्ट्रक्शन का एक क्वेश्चन में स्टील स्लैग भी देख चुका हूं पहले कि उसका यूज होता है ना कंस्ट्रक्शन ऑफ बेस रोड के लिए। तो बस इसको रिलेट करके सॉल्व कर लिया हमने। पहला और दूसरा सही माना, बाकी मेरे को कुछ देखना ही नहीं। अगर पहला दूसरा सही है तो आंसर होगा ए, वन टू थ्री। सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। तो देखो इसी तरीके से ना हमें कुछ ऐसी out of the boxes approach निकालनी होंगी कि हम क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकें। अब अगर आप कई लोगों को हो सकता है ऐसा भी लग रहा हो यार ये क्या बता रहे हो, लाइक ऐसे कैसे हो जाता है, तो यही चीजें समझना सीखो कि जब रियल एग्जाम में कुछ क्वेश्चन आएगा ना तो वहां हम पैनिक ना करें, कुछ भी आ जाए हम कुछ ना कुछ अपना माइंड ओपन रखें उसको सॉल्व करने के लिए। अब चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैसे कि शुगर केन कल्टीवेशन को लेकर है। तो चलो इस क्वेश्चन को समझते हैं। ये क्वेश्चन देखने में बहुत टफ लगता है एग्जाम में, जब रियल एग्जाम में करते हैं ना तो पैनिक क्रिएट करने वाला क्वेश्चन है कि यार कैसे करेंगे, बट इसका इतना सिंपल अप्रोच है ना सॉल्व करने का कि बस आप अगर इसको देखना है और ध्यान से पढ़ना है। देखो चारों स्टेटमेंट पहले आप रीड करो, अब सेकंड स्टेटमेंट को ध्यान से देखो। लिखा है when direct planting of sett is done the germination percentage is better with single budded sett as compare to sett with many buds. Third है if wet weather condition prevail when sets are planted, single bud have better survival as compared to large set. ठीक है, अब इसको ना ऐसे समझना, ज्यादा स्ट्रांग हम इंडिविजुअली होते हैं या ग्रुप में होते हैं। मैं अपना वो लॉजिक बता रहा हूं जो मैंने एग्जाम में लगाया था और सही किया था। ये सारे मेरी अप्रोचेस है, जैसा लगा के मैंने सही किया है क्वेश्चन को। ठीक, तो आप अकेले ज्यादा पावरफुल हो या ग्रुप में? डेफिनेट सी बात है ग्रुप में होंगे। मान लो कि कोई प्लांट लगाया हमने, अगर हम चार पांच साथ साथ में क्या लगा रहे हैं, सीड्स लगा रहे हैं, एक कोई खराब भी हो गई तो चांसेस है ना दूसरी या तीसरी कोई ग्रो कर जाएगी। यहां पर लेकिन उल्टा ही बोल रहा है, ये बोल रहे हैं कि एक तरफ तुम बहुत सारे लगाओ और एक तरफ एक लगाओ तो सर्वाइवल एक का ज्यादा है कंपेयर टू मैनी। ऐसा नहीं होगा। जहां पर चार पांच हैं वहां ज्यादा चांसेस है ना सर्वाइवल के, कि अगर मान लो पांच सीड्स में से एक खराब हो गई, दो खराब हो गई, तीन खराब हो गई, बाकी दो तो सर्वाइव करेंगी ना। बट मान लो आपने एक ही लगाई तो क्या चांसेस हैं कि वो अगर खराब हो गई तो पूरी फसल खराब। तो सिमिलर लॉजिक यहाँ लगाओ तो दूसरे और तीसरे में जो ये कह रहा है ना कंपेयर टू मैनी बर्ड्स वाला, दोनों ही गलत होंगे। तो जैसे ही दोनों गलत किया तो हमारा ए भी गया, बी ऑप्शन भी गया और डी ऑप्शन भी गया, आंसर आ गया वन फोर। अब आप वन और फोर पढ़ो चाहे ना पढ़ो, अगर टू थ्री काट दिया तो आंसर आ गया। सिंपल सी आंसर है इसका, हो गया सॉल्व। वैसे ये क्वेश्चन आया था कि ओशन मीन टेम्परेचर के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहली है OMT is measured up to a depth of 26 degree Celsius isotherm which is 129 meters in the southwest Indian Ocean during January to March. दूसरा है OMT collected during January March can be used in assessing whether the amount of rainfall in monsoon will be less or more than a certain long term mean. अब दूसरी स्टेटमेंट देखोगे तो एक ही जनरल स्टेटमेंट है कि हाँ ओशन मीन टेम्परेचर का हम यूज कर सकते हैं और उसे मानसून वगैरह का प्रिडिक्शन कर सकते हैं। जनरल स्टेटमेंट है, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रिडिक्शन करने में काम आता होगा। पहला स्टेटमेंट है जैसे इसका कि ये सिर्फ और सिर्फ 26 डिग्री सेल्सियस आइसोथर्म होता है और एग्जैक्टली 129 मीटर्स पे होगा साउथ वेस्ट पे। ये जो चीज है ये थोड़ा सा डाउटफुल है। अब यहाँ इंडियन ओशन बोला है, ये भी नहीं कि अरेबियन सी या फिर इंडिया का, आ, साउथ वेस्ट बोला है, इंडियन ओशन का साउथ वेस्ट बोल रहा है, कितने नीचे, अफ्रीका के पास। तो इस चीज को हमें समझना है कि यहाँ पर ना चांसेस हैं कि कोई एक फैक्ट भी गलत हो सकता है। जब UPSC इतना डीप और स्पेसिफिक फैक्ट लिखता है ना तो जनरली एक ना एक स्टेटमेंट गलत निकलता है। तो पहला काट दिया, दूसरा आंसर आ गया, सिंपल क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब ये थे वो out of the box question जो 2021 में पूछे गए थे। इसमें भी लोगों को प्रॉब्लम था। पहला था कि when a prisoner makes out a sufficient case, parole can not be denied to such prisoner because it becomes a matter of his और हर राइट। दूसरा, स्टेट गवर्नमेंट के खुद के रूल्स हो सकते हैं प्रिजनर रिलीज के पेरोल पे। ठीक, हमें नहीं पता पेरोल क्या होती है, जाने दो, हम सीधे कहते हैं हमें जानते ही नहीं पेरोल क्या है, लेकिन सॉल्व कैसे करना है क्वेश्चन को। एग्जाम में जब हम बैठे हैं ना, PRELIMS निकालने का एक ही तरीका होता है, मैं या कोई भी PRELIMS निकाल रहा है तो डर नहीं लगना चाहिए वहां पर। अगर तुमने सच में पढ़ा है ना अच्छे से तो डरना है ही नहीं। सीधा मैंने देखा पहला कि प्रिजनर को डिनाई नहीं कर सकते आप। तो मेरा क्वेश्चन आया, मान लो एक प्रिजनर है, उसको बर्गर खाना है या पिज्जा खाने का मन हो रहा है, तो क्या पुलिस वाले उसको डिनाई नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। प्रिजन का मतलब यही है ना कि आपके बहुत सारे राइट्स और लिबर्टीज कम हो जाती है। तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि उसको डिनाई ही नहीं किया जा सकता, उसका कोई राइट ही नहीं है। एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, पहला कट करो। हाँ, स्टेट गवर्नमेंट्स इतने सारे स्टेट है, इतना बड़ा देश है, सबका कुछ ना कुछ अलग अलग होगा। जरूरी नहीं है कि जो केरला में हो रहा है अप्लाई वो आसाम में भी हो रहा हो। तो दूसरा जनरल स्टेटमेंट है, दूसरा सही कर दिया। ऐसे एक क्वेश्चन ये आया था फ्रांसिस जेवियर के ऊपर। फ्रांसिस जेवियर कौन थे? Was one of the founding member of Jesuit order होंगे, पता नहीं। दूसरा, इनकी डेथ हुई थी गोवा में और वहां पर उनके लिए एक चर्च बना है, ठीक। तीसरा था feast of Saint Francis Xavier Goa में सेलिब्रेट की जाती है। अब देखो, पहला हमें नहीं पता, दूसरा भी बिल्कुल नहीं पता होगा कि नहीं, लेकिन तीसरा हम सही कह सकते हैं। क्यों?
कि गोवा में क्रिश्चियंस की पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो हो सकता है सेंट फ्रांसिस जेवियर हो कोई और उनकी गोवा में सेलिब्रेट किया जाता हो डेफिनेटली। तो तीसरा सही होगा। अब तीसरा सही है हमारा, और पहला जो है वो थोड़ा जेनरिक स्टेटमेंट लग रहा है कि एक मेंबर थे, फाउंडिंग मेंबर, ऐसे नहीं थे ये ओनली फाउंडर थे। ओनली फाउंडर होते तो गलत हो सकता था, one of the founding member हो सकते हैं, ये भी कोई बड़ी हस्ती होंगे इस तरीके से। दूसरा है इनकी डेथ गोवा में ही हुई थी, जरूरी थोड़ा है गोवा में ही हुई हो, हो सकता है गोवा से चार किलोमीटर आगे हो गई हो, हो सकता है मुंबई में हुई हो, गेटिंग it. तो हम श्योरली नहीं कह सकते कि वहीं हुई थी, या फिर वहीं पर इनको चर्च बनाकर दिया हो डेडिकेशन पे। दोनों में से कोई भी चीज यहाँ गलत होने की पॉसिबिलिटीज है ना ज्यादा, तो इस तरीके से दूसरा एलिमिनेट हो गया। नहीं तो इसका आंसर आराम से थ्री हो सकता था, वन टू थ्री, बट क्योंकि हंड्रेड परसेंट श्योर हम नहीं कह सकते कि वहीं डेथ हुई थी, तो हमने इसको गलत माना, और जैसे ही गलत माना आंसर आ गया हमारा वन थ्री। देखो इस तरीके से ना हमें सॉल्व करके, अप्रोच करके क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये पार्ट वन है, वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा, कमेंट करो, Telegram ग्रुप को जाकर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सेकंड पार्ट भी जल्दी लेकर आएंगे। इस तरीके से ना हम सारी सीरीज बनाने वाले हैं कि इस बार का UPSC prelims ना क्लियर होगा आपका भी। तो अगर मेरे को रिलीजियसली समझ रहे हो, मेरी चीजों को फॉलो कर रहे हो एज my juniors, बस डिलीजेंटली जो मैं बताता जा रहा हूँ ना उन चीजों को फॉलो करते चलो। अगर सपोर्ट सही रहेगा तो बिल्कुल हम टारगेटेड अप्रोच पे बिल्कुल डेली कोशिश करेंगे वीडियोस लाने की। और इस बार के prelims में चाहेंगे कि जिन लोगों का भी छोटी मोटी इन गलतियों से पेपर रुक रहा है वो डेफिनेटली इस साल निकाल लें। तो कोई टॉपिक आपको लगता है जिस पे और वीडियो चाहिए, जिस पे डाउट्स है, कमेंट करो, उस पर मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। और Telegram में मैसेज कर सकते हो मुझे डायरेक्टली उस ग्रुप पे जाकर, the Almanac of career, तो उस पर जाकर आप मैसेज करो। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।